नमस्कार दर्शकों, जय जय राम, जय सिया राम, जय हो बाघेश्वर धाम सरकार, जय हो हनुमान जी महाराज। मेरे प्यारे सभी दर्शकों, आखिर क्या हुआ जब उस बाघेश्वर भक्त, जब उस भगवान के भक्त के सामने एक बहुत ही भयंकर सांप आ जाता है, फिर क्या हादसा होता है। लेकिन आज की इस कहानी के माध्यम से मैं आप लोगों को बहुत ही महत्वपूर्ण बातें भी सीखने को बताएंगे और इस कहानी के माध्यम से ज़रूर ही आपके जीवन में कुछ ना कुछ तो सीखने को मिलेगा ही मिलेगा। इस कारण से यह बहुत ही प्रेरणादायक कहानी और इस कहानी के अंत तक अवश्य ही बने रहेगा। तो चलिए हम लोग बिना देरी के कहानी को शुरू कर ही लेते हैं। तो एक बार की बात है, एक गांव में एक ब्राह्मण रहते थे। वह ब्राह्मण बहुत ही गरीब थे। उनके घर में खाने पीने को भी सही से नहीं रहता था। उनका एक छोटा सा परिवार था, एक पत्नी और एक बेटा। लेकिन वह अपने पत्नी और अपने बेटे का उतनी खातिरदारी नहीं करते थे, क्योंकि वह एक भगवान के बहुत बड़े भक्त थे। भगवान के नित्य पूजा करते थे। उनकी पूजा आराधना भक्ति भाव में कभी किसी प्रकार का कमी ना होने पाए। इस कारण से वह नित्य उठते थे और उठने के बाद सुबह जो है से शाम तक हमेशा उन्हीं के ध्यान में लगे रहते थे। उनका प्रथम कर्तव्य यही था कि भगवान की भक्ति भाव करना, और जो लोग भगवान की भक्ति भाव करते हैं उनके ऊपर हमेशा जो है भगवान का हाथ रहता है। उधर उनकी पत्नी हमेशा कहती थी कि आप घर में दिन भर बैठे ही रहते हैं, बस भगवान की पूजा आराधना करते हैं, लेकिन क्या आपने कभी सोचा कि घर में अनाज है कि नहीं है, आपके बीवी बच्चे क्या खाएंगे? कभी इसके बारे में तो कभी आपने विचार ही नहीं किया। लेकिन काश एक बार विचार कर लेते, घर में अनाज है कि नहीं है, कम से कम बाहर जाते, बाहर कथा कहते, बाहर कुछ काम करते तो हो सके आपको अच्छे खासे पैसे मिलते, जिसके वजह से हम लोगों की स्थिति अच्छी हो जाती। लेकिन वह महात्मा, वह ब्राह्मण कभी इन सब चीज़ों का ध्यान ही नहीं देते। कितना भी पत्नी कहती लेकिन एक बार भी ध्यान ही नहीं देते, बस अपने भगवान की भक्ति भाव में हमेशा लगे रहते। हाँ, कभी काल घर से बाहर चले जाते, जिसके उपरांत कुछ जो उन्हें भिक्षा मिल जाते थे। उनकी पत्नी बार बार कहती थी कि आप घर से बाहर जाइए, भिक्षाटन का काम करिए। लेकिन वे कहते थे अगर मैं ज़्यादा भिक्षाटन का काम करूंगा तो मुझे लालच भी तो आ सकता है, और जिसके वजह से मैं अपने भगवान की भक्ति करना छोड़ सकता हूँ। तो कृपया मुझे इस प्रकार के बंधनों में मत बांधो। मैं जो है भगवान की भक्ति करने में मुझे बहुत मन लगता है और मैं अपने भगवान का प्रिय भक्त हूँ। इस तरीके से वह पत्नी हमेशा उनसे कहती थी। लेकिन एक बार जो गजब की बात हो गई कि वह जो है भगवान की भक्ति भाव में लगे हुए थे, लेकिन इधर उस ब्राह्मण के घर में एक दाना भी खाने का नहीं था। उसकी पत्नी को काफ़ी गुस्सा आ जाता है और वह भक्ति में लगे हुए रहते हैं। उनका जो भी सौर सामान रहता है, जो भी कागज पत्तर रहते हैं, जो पोथी पत्रा रहता है, उनको बस यूं ही समेटती है और उठा करके बाहर कर देती है। ब्राह्मण देव का ध्यान खुल जाता है चूंकि वह उनकी पत्नी इस वजह से कुछ बोल नहीं सकते और वह बोले जा रही है, अरे घर में कुछ खाने तक नहीं है, आप यही काम घर से बाहर जाके करिए ताकि घर में कुछ खाने पीने को हो जाए। ब्राह्मण देव को थोड़ा सा भी गुस्सा नहीं आता, बेचारे करते भी तो क्या करते, वह अपनी पत्नी है, लेकिन उनको ऐसा लगता है कि मेरे भगवान का किसी ने अपमान कर दिया है, इस वजह से उनको मजबूरन अपने भगवान का अपमान न होने पर इस वजह से वह घर से बाहर निकलते हैं, ताकि अब लोगों को ही कथा मैं सुनाऊंगा और उससे जो कुछ भी जो भी कोई दे देगा मैं उसको खुशी से ले लूँगा, लेकिन मैं किसी से कुछ मांग नहीं करूँगा, जैसा कि अन्य ब्राह्मण भी करते हैं। उनके प्रति ऐसा कोई भी भावना ही नहीं थी। वह जो है ब्राह्मण देव घर से बाहर निकलते हैं और बगल के गांव में जाते हैं, वहाँ पर जो है जा कर के कथा कहते हैं किसी जगह पर बैठ करके, ताकि लोग कथा सुने और उनके उपहार में कुछ जो है गिफ्ट दे दें, कुछ जो है पैसे दे दें, कुछ भिक्षा दे दें। लेकिन कोई कथा सुनने ही नहीं आता था, तो जब कथा कोई सुनेगा नहीं तो भला भिक्षा कैसे देगा। कोई नहीं आया एक गांव में, फिर से उसके बगल में भी गांव में गए, लेकिन वहाँ पर भी उन्हें भिक्षा नहीं मिलता। कथा तो हर जगह कहते, लेकिन कोई सुनने ही नहीं आता था। बेचारे बड़े दुखी हुए, मेरी कथा कोई सुन नहीं रहा है, मुझे कोई भला देगा कैसे। उनको भूख भी लगी थी, लेकिन वे अपने भगवान की जब भक्ति भाव में लगते थे तो उनका भूख सब खत्म हो जाते थे। और इस तरीके से वो शाम का समय हो जाता है और वह विश्राम करने के लिए एक पीपल के वृक्ष के पास जाते हैं। वहाँ पर पीपल का वृक्ष जो काफ़ी मोटा था और वहाँ पर जो विश्राम करने के लिए ठहर जाते हैं, क्योंकि उनको किसी प्रकार से कोई डर नहीं था, क्योंकि उन पर अपने भगवान का भरोसा था कि जब उनका हाथ जिनके सर पर रहेगा उनका भला कोई क्या बिगाड़ सकता है। और अब ब्राह्मण देव वहाँ पर जो है बैठ जाते हैं, विश्राम करते हैं, क्योंकि दिन भर थके रहते हैं, और वहाँ पर सोए जाते हैं। सोने के बाद जब एक ही बार डायरेक्ट उनका नींद खुलता है तो सुबह हो जाती है। सुबह होते ही वे पास के सरोवर में जाते हैं स्नान करने, और स्नान करने के बाद वे वहाँ पर आते हैं उस पीपल के वृक्ष के पास और कहते हैं कि भला मेरी कथा तो कोई सुन नहीं रहा है, क्यों ना मैं अपना इस कथा को इस पीपल के वृक्ष को ही सुनाता हूँ, हो सकता है कुछ अच्छा हो जाए। और उसने पीपल के वृक्ष को ही कथा सुनानी शुरू कर दी। क्योंकि उस पीपल का जो वृक्ष था उसका जड़ था बहुत मोटा था, और उसके जड़ में जो एक बिल था जिस बिल में बहुत ही मोटा सर्प रहता था। और जब कथा समाप्त हुई तो कथा समाप्त होने के बाद उस पीपल के जड़ में से वह मोटा सर्प निकलता है। जब मोटा सर्प निकल करके उस ब्राह्मण के सामने आते हैं तो ब्राह्मण थोड़े से भयभीत होते हैं।
लेकिन ब्राह्मण देव कहते कि अगर मैंने कुछ गलती किया हो तो कृपया मुझे माफ़ कर दीजिए, मैंने यहाँ पर शोर शराबा किया, उसके लिए माफ़ कर दीजिए। तो वह सर्प कहता है कि नहीं ब्राह्मण देव, आपने कोई गलती नहीं की है, बल्कि आपने बहुत ही अच्छा और बहुत ही नेक कर्म किया है। आपने कथा सुनाया है, आपका कथा कोई सुनने वाला नहीं था, लेकिन आपने जो कथा सुनाया वास्तव में वह कथा बहुत ही पूजनीय है, बहुत ही पुण्य के लायक है। इस कारण से मैं आपकी कथा को सुना हूँ और बहुत ही अच्छा लगा है। कृपया आप इस कथा को रोज यहाँ पर आकर सुनाया करें। इसके बदले में मैं आपको रोज एक स्वर्ण मुद्राएं दिया करूँगा। और वह सर्प एक स्वर्ण मुद्राएं रख देता है। ब्राह्मण देव जब उस स्वर्ण मुद्रा को देखते हैं तो बहुत ही प्रसन्न होते हैं। उस स्वर्ण मुद्रा को ले जा करके अपने घर पर देते हैं। अपने घर पर जब अपनी पत्नी के हाथों में देते तो वह पत्नी बहुत ही खुश होती है। खुश होकर के उस दिन घर में सब कुछ खुशहाली का माहौल रहता है, क्योंकि उस दिन ब्राह्मण देव ने स्वर्ण की मुद्राएं लाई थी। अगले दिन ब्राह्मण देव फिर से उस पीपल के वृक्ष के पास जाते हैं और वहाँ पर कथा सुनाते हैं। और कथा सुनने के बाद वह जो मोटा भयंकर सांप जो आकर के एक स्वर्ण की मुद्राएं देता है। और इस तरीके से करते करते वह ब्राह्मण देव रोज कथा सुनाते थे और वह सर्प जो एक स्वर्ण की मुद्राएं दिया करता था। काफ़ी कुछ दिन लंबा चलता रहा। इस तरीके से उस ब्राह्मण देव की स्थिति बहुत ही अच्छी हो जाती है। लेकिन जब अचानक कोई बहुत बड़ा इंसान बन जाता है, उसके पास पैसे आने शुरू हो जाते हैं, तो अगल-बगल के लोगों में हलचल मच जाती है। बस यही हुआ उस ब्राह्मण देव के साथ भी। अगल-बगल गांव में जो भी लोग रहते थे, अब तो उनके मुख पर चर्चाएं होने लगी। आखिर यह ब्राह्मण देव इतना निर्धन था, इतना गरीब था कि खाने के भी लाले पड़ जाते थे, लेकिन आखिर इसके पास पैसे इतने अधिक कहाँ से आए, इसके पास धन आखिर कहाँ से आए, कुछ समझ नहीं आ रहा था। लोग कई सारे उपाय किए, लेकिन कोई भी उपाय उन लोगों को काम नहीं किया। तो ब्राह्मण देव नित्य जो उसी स्थिति में जाते थे और जो कथा कहते थे रोज वह जो सर्प एक स्वर्ण की मुद्राएं देता था। लेकिन उस सर्प ने कुछ शर्तें भी रखी थी ब्राह्मण देव से कि मैं रोज आपको एक स्वर्ण की मुद्राएं तो देता हूँ, लेकिन इसका राज जो है आप किसी को भी मत बताइएगा। लेकिन अगर आपने किसी भी दिन इसको बता दिया, किसी से खोल दिया, तो उसी दिन आपका सारा का सारा धन नष्ट हो जाएगा और बहुत सारे आपके साथ कुछ अनहोनी घटनाएं भी हो सकती हैं। इधर जो है जब ब्राह्मण देव चले जाते थे तो एक दिन उनकी पत्नी के पास में कुछ गांव की महिलाएं, पड़ोस की महिलाएं आती है और कहती हैं कि क्या आपके जो पति हैं रोज कहाँ जाते हैं और कहाँ से वे स्वर्ण की मुद्राएं लाते, क्या कभी आपने जानने का विचार किया वे कौन सा कार्य करते हैं, सही करते हैं, गलत करते हैं, कौन सा अनिष्ट कार्य करके लाते हैं, कौन इतना भला जो है इतने कम समय में जो इतने ढेर सारी सभी स्वर्ण की मुद्राएं दे सकता है, इतना सारा धन कौन दे सकता है? कुछ न कुछ आपके पतिदेव अनिष्टकारी कार्य कर रहे होंगे। अब तो उनकी पत्नी के मन में शक हो जाता है और उस समय जैसे ही ब्राह्मण देव आते हैं तो ना तो पानी पीने को पूछती है ना तो कुछ भी, और तुरंत कहती आप जल्द से बता दीजिए कि आखिर आप यह जो स्वर्ण की मुद्रा आपको देता कौन है, इसका राज बताइए। तो ब्राह्मण देव ने कहा कि तुम ये सब जानने की कोशिश मत करो, नहीं तो उसी समय हम लोगों का अनिष्ट हो जाएगा, उसी समय सारा का सारा धन नष्ट हो जाएगा। ब्राह्मण देव ने समझाया, उनकी पत्नी मान गई, पूछने की कोशिश नहीं की। लेकिन स्त्री के मन में जब कोई बात जो है कोई कानाफूसी कर देता है ना, तो बात अंदर ही अंदर जो है परेशान करती रहती है। और जो शक का दायरा होता है ना, शक बहुत ही खराब चीज़ होती है। चूँकि उनकी पत्नी के मन में जो है, जो अगल बगल पड़ोस की महिलाएं थी, उन लोगों को उन लोगों ने शक पैदा कर दिया था कि ब्राह्मण देव कहीं ना कहीं कुछ गलत काम करते हैं, इस वजह से वह जो है इतना सारा धन लेकर के आते हैं। कुछ दिन बीत गए और बार बार अगल बगल की महिलाएं अब तो उनके पास भी आना बैठना शुरू कर दी। और बस एक ही चीज़, क्या पता है आपको ब्राह्मण देव क्या करते हैं, आखिर आपके पतिदेव क्या काम करते हैं? कभी उसने इस पर चर्चा ही नहीं की। हमेशा कहती हैं कि मुझे नहीं पता है। लेकिन उन्होंने कहा, क्या आपको अपने पति के बारे में जानने का हक नहीं है कि आखिर वो क्या काम करते हैं? उनकी पत्नी के मन में बहुत ही जानने की जिज्ञासा हो गई कि आखिर मेरे पतिदेव करते क्या हैं और कहाँ से ये सब लाते हैं। उनकी पत्नी जो धन की लालची थी, और एक दिन वह जिद पर आ गई और उन्होंने अपने पति से पूछ ही डाला, उस ब्राह्मण देव से, कि आज जब तक आप बताएंगे नहीं तब तक मैं और आप, मेरा बेटा कोई भी खाना नहीं खाएगा, खाना बनाएंगे ही नहीं। और जिद पर आकर के बैठ जाती है। जब जिद पर आकर के बैठ जाती हैं तो ब्राह्मण देव थोड़े से चिंतित में होते हैं और कहते हैं चलो जाने दो, बता देते हैं, अब जो होगा देखा ही जाएगा। और ब्राह्मण देव ने जो सर्प ने शर्त रखे थे उस शर्त को तोड़ दिया और अपनी पत्नी को सारा का सारा हाल बता दिया। और उस ब्राह्मण के मन में एक लालच आ जाता है। जो ब्राह्मण की पत्नी रहती है उसके मन में लालच आ जाता है। और अगले दिन वह देखो क्या करती, क्या गजब का काम करती है। वह जो है, जब उनके पति का जाने का समय होता है तो उसी समय वह अपने पति को कुछ दवा मिला करके पानी पीने को देती है और वह मूर्छित होकर के वहीं पर सो जाते हैं, मूर्छित हो जाते हैं। और वह अपने बेटे को समझाती हैं कि बेटा आज तू ये पोथी पतरा ले जा और कथा कहना, और उसके बदले में जो सर्प स्वर्ण मुद्राएं देता है उस सर्प के पास ढेर सारी स्वर्ण मुद्रा है, तुम सर्प को मार देना और उसके बदले में उन स्वर्ण मुद्राओं को लेकर के चले आना। उसने अपने बेटे को सिखा दिया और उस दिन वह बेटा जो पोथी पतरा लेकर के जाता है और उस पीपल के वृक्ष के नीचे वह कथा कहता है और कथा कहने के बाद वह सर्प अपने बिल से निकलता है और एक स्वर्ण की मुद्रा रखता है। क्योंकि वह बहुत ही भयंकर सांप था, विशाल सर्प था, लेकिन उसकी माँ ने सिखाया तो उस सर्प को मार देना। उसके लिए वह खंजर भी ले गया था, लेकिन जैसे ही वह सर्प जो स्वर्ण की मुद्राएं रख करके जाता है, घूमता है उल्टा और तुरंत वह खंजर से वार कर देता है। और जब वह खंजर से वार करता है तो उसका पूंछ सर्प की कट जाती है। सर्प को बहुत ही गुस्सा आता है और तुरंत वह घूम करके उसके पैरों में काट लेता है और वो बच्चा कुछ ही समय में वहीं पर तत्काल उसकी मृत्यु हो जाती है। जब ब्राह्मण देव अपने मूर्छित अवस्था से उठते हैं तो वे अपने पोथी पत्रा को ढूंढते करे आज लेट हो गया, लेट हो गया, लेकिन उनका पोथी भला रहे तब तो वे तुरंत समझ गए कुछ न कुछ आज अनहोनी हो ही गई है। वह भगे भगे उस पीपल के वृक्ष के पास में जाते हैं। जब वहाँ पर वे जाते हैं तो देखते हैं कि वहाँ पर मेरा बच्चा, मेरा बेटा जो इकलौता था, वह मरा पड़ा है। बहुत ही दुखी होते हैं। तभी वहाँ से वह सर्प निकल कर आता है, कहता कि हे ब्राह्मण, मैंने तुमसे बार बार मना किया था कि तुम इस राज को राज ही बनाए रखना, किसी को बताना मत, लेकिन तुमने अपनी पत्नी को बना दिया, तुमने अपनी पत्नी को बताया, जिसके उपरांत देख आज तू अपना बेटा खो दिया। तेरे बेटे ने मेरे पूंछ को खोया और मैंने तेरे बेटे को खो दिया। मैंने अपना पूंछ तो खोया और तू अपने बेटे को खोजा, लेकिन तूने मेरे बताए गए नियमों का उल्लंघन किया, शर्त को तोड़ा है। इस वजह से मैं तुझे साप देता हूँ कि मेरे वजह से जितने भी धन अर्जित हुए सारे के सारे धन जो अभी इसी क्षण नष्ट हो जाएंगे। और इस तरीके से उस ब्राह्मण देव के जितने भी धन संपत्ति इकट्ठा हुए थे सारे के सारे धन नष्ट हो जाते हैं और वह फिर से धन जो है गायब हो जाते हैं और वह दरिद्र हो जाते हैं गरीबी के जीवन में। तो इस तरीके से ब्राह्मण ने एक गलती की जिसकी वजह से फिर से उनको उसी जीवन में वापस आना पड़ेगा। मेरे प्यारे सभी दर्शकों, इस कहानी के माध्यम से मैं आप लोगों को दो उपदेश देना चाहता हूँ। पहला कि चाहे पत्नी ही क्यों ना हो, कोई कितना भी अगर आपके कमाई का साधन, कमाई का सोर्स अगर गुप्त बनाने वाली चीज़ है तो गुप्त ही बनाए रखना, कभी अपने कमाई का साधन किसी दूसरे को बताना नहीं चाहिए। मतलब कमाई का राज भूल कर कभी किसी दूसरे को शेयर ना करें, वरना आपके कमाई पर जो कोई भी लात मार सकता है, कोई भी हड़प सकता है, आपको कमाई को देखा नहीं जाता। दूसरा नंबर, कभी भी हमें लालच नहीं करना चाहिए, क्योंकि लालच बुरी बला है, सबको पता है। तो इस तरीके से इस कहानी के माध्यम से दो चीज़ें हम लोगों को सीखने को मिलती है जो जीवन में बहुत ही लाभदायक और बहुत ही उपयोगी होती हैं। इसलिए आप इन सब कामों को, इन उपदेश को जरूर ही अपने जीवन में पालन करेंगे तो जीवन में बहुत ही सफल होंगे।